आज मेरे घर पे टीटू की मम्मी आई तो मैंने सोचा टीटू की मम्मी को थोड़ा सा खुश करने के लिए मैं कॉफ़ी बना देती हूँ। तो जैसे ही मैं कॉफ़ी बनाने के लिए कॉफ़ी का पाउच निकाला तो टीटू की मम्मी ने देख लिया। तो टीटू की मम्मी बोली कि कॉफ़ी बना रही हो क्या? मैंने बोला हाँ आंटी, मैं कॉफ़ी बना रही हूँ। तो टीटू की मम्मी बोली, नहीं नहीं, तुम कॉफ़ी मत बनाओ, कॉफ़ी से देखो मैं आज बहुत ही खास टिप बता रही हूँ तो मैं बहुत ही आसान सा तरीका बता रही हूँ, इसे देखने के बाद तुम्हारा मन बहुत ज़्यादा खुश हो जाएगा। मैंने बोला अच्छा कॉफ़ी से कौन सी टिप एंड ट्रिक है? तो टीटू की मम्मी बोली, तुम देखती जाओ, बहुत ही कमाल का आइडिया बता रही हूँ कि हम कॉफ़ी का कुछ और भी यूज़ कर सकते हैं, कॉफ़ी के ऊपर शैम्पू को डाल करके। जैसे ही टीटू की मम्मी ने बोला कि कॉफ़ी के ऊपर हम शैम्पू डालेंगे तो मैं तो बहुत ज़्यादा डर गई कि कहीं मम्मी चिल्लाए ना कि ये क्या कर रही हो, शैम्पू को बर्बाद कर रही हो। तो मैंने बोला, नहीं नहीं आंटी, आप ये क्या बना रही हो, कॉफ़ी के ऊपर शैम्पू भला कौन डालता है? तो आंटी बोली, बस तुम देखती जाओ। मैंने बोला अच्छा ठीक है, ऐसी बात है तो मैं देख ही लेती हूँ। तो आंटी बोली, देखो हमें एक नया आइडिया बता रही हूँ, नया यूज़ बता रही हूँ कि कॉफ़ी का तुम इस तरीके से भी यूज़ कर सकती हो। मैंने बोला अच्छा ऐसी बात है। तो मैं देखने लगी, लेकिन देखते ही देखते मैं थोड़ा सा डर भी रही थी अंदर से कि पता नहीं आंटी ये क्या ही यूज़ कर रही हैं, शैम्पू और कॉफ़ी का क्या मिक्सर बना करके तैयार कर रही हैं और गैस की फ्लेम को एकदम से हाई करके रखा था। तो मैंने फिर से आंटी बोला, आंटी क्या कर रही हो? तो टीटू की मम्मी ने मेरे से बोला कि बेटा एक चम्मच मुझे चीनी और दे दो। तो मैंने एक चम्मच चीनी दे दी। मैंने बोला आंटी इस तरीके से कॉफ़ी कौन पिएगा, शैम्पू की कॉफ़ी कौन पीता है? तो आंटी बोली, मैं कॉफ़ी नहीं बना रही हूँ बेटा, कॉफ़ी का एक नया यूज़ बता रही हूँ जिससे कि सभी महिलाओं के झंझट ख़त्म हो जाएंगे, सभी कामों के, और बहुत ज़्यादा घंटों के काम चुटकियों में होने लगेंगे और सभी महिलाओं की हर सालों की परेशानी ख़त्म हो जाएगी। मैंने बोला अच्छा आंटी ऐसी बात है तो चलो मैं देख ही लेती हूँ। तो टीटू की मम्मी क्या की कि चीनी को सारा मेल्ट कर ली, उसके बाद आधा कप दूध लिया और उसको इसमें डाल दिया। मैंने बोला आंटी ये कौन सी कॉफ़ी बना करके आपने तैयार कर दी है? आंटी बोली बस देखती जाओ। मैंने बोला आंटी ये कॉफ़ी आप पियोगी क्या? तो टीटू की मम्मी बोली नहीं नहीं बेटा, इस कॉफ़ी को पीना नहीं है, इसका कुछ और यूज़ करेंगे हम। मैंने बोला अच्छा ऐसी बात है तो चलो मैं देख ही लेती हूँ इस कॉफ़ी का भला क्या यूज़ करने वाली हो। मेरे तो कुछ भी समझ में आ नहीं रहा था, लेकिन मैं भी बेसब्री से देखे जा रही थी कि टीटू की मम्मी जब इतना बोल रही हैं तो शायद कुछ खास यूज़ ही होगा। तो दूध में जब बॉयल आ गया तो उसके बाद आंटी ने क्या किया कि एक चुटकी भर इसमें हल्दी पाउडर और डाल दिया। मैंने बोला कि पता नहीं टीटू की मम्मी क्या ही आज मेरे घर में नया कारनामा करने वाली है, लेकिन मैं भी बहुत ही बेसब्री से देखे जा रही थी, देखे जा रही थी। तो टीटू की मम्मी ने गैस की फ्लेम को हाई करके एक उबाल और लाया इसमें और सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स करने लगी। मैं बोलने लगी आंटी क्या कर रही हो बता तो दो। तो आंटी बोली वाकई में बेटा तुम में सब्र नहीं है, थोड़ा सा देर और बस थोड़ा सा तुम सब्र करो एक सेकंड का और रिजल्ट तुम्हारे सामने है। मैं तुम्हें रिजल्ट दिखा करके जाऊंगी, रिजल्ट देख करके तुम भी कहोगी वाओ आंटी ये तो बहुत ही अच्छी चीज़ बना करके तैयार किया है, ये तो बहुत ही अच्छा यूज़ बताया है कॉफ़ी का। मैंने बोला अच्छा ऐसी बात है तो देख ही लूँगी, अगर अच्छा यूज़ हुआ तो मैं एक कप क्या आपको डेली कॉफ़ी बना करके पिलाऊँगी।
तो जैसे ही मैंने ये बात बोली वैसे ही टीटू की मम्मी बहुत ज़्यादा खुश हुई और मेरे से बोली, फिर क्या है बेटा, कॉफ़ी का एक बड़ा वाला डिब्बा ला करके रख लो, क्योंकि अब तुम मुझे डेली ही कॉफ़ी पिलाने वाली हो। मैंने बोला अच्छा ऐसी बात है, वो तो देखूँगी। तो इतना मैंने बोला ही था कि तब तक टीटू की मम्मी ने एक चम्मच इसमें आटा मिलाया और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने लगी। मैंने बोला आंटी पता नहीं क्या करने वाली हो, थोड़ा सा बता तो दो। तो आंटी बोली चलो चलो अब तुम, अब मैं रिज़ल्ट बता ही देती हूँ, तो मैं दिखा ही देती हूँ कि इसका यूज़ हम क्या करने वाले हैं, क्योंकि अब तुम पे बेसब्री से इंतज़ार तो हो नहीं रहा है। मैंने कि वाकई में आंटी अब मेरे पे इंतज़ार नहीं हो रहा है, जल्दी से मुझे बता दो इसका यूज़ क्या कर रहे हैंगे। तो आंटी बोली बस इसे थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे जब तक ये नॉर्मल टेम्परेचर पे ना आ जाए, रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा फिर इसे यूज़ करेंगे। और इसकी थिकनेस देख सकते हैं, इतना ही हमें थिक करना है, ज़्यादा थिक नहीं करना है। अब फ्रेंड्स ये हमारा होम मेड facepack बनकर के तैयार हो चुका है। आप लोगों को पता ही होगा कि कॉफ़ी हमारे स्किन के लिए कितना फ़ायदेमंद होती है। कॉफ़ी से हमारी जो स्किन होती है वो बहुत ज़्यादा ग्लोइंग करती है और जो हल्दी है, हल्दी भी हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होती है, बेनिफिशियल होती है। इससे हमारी जो स्किन है वो बहुत ज़्यादा ब्राइटनिंग हो जाएगी, स्किन ग्लो करेगी। और ये सारी नेचुरल चीज़ हैं, इससे कोई भी आपकी स्किन पे रिएक्शन नहीं होगी, जिससे कि कुछ भी आपको रिएक्ट नहीं दिखेगा और बहुत ही अच्छे से आपकी स्किन चमकने लगेगी। जब भी आपको पार्टी में जाना हो या किसी फंक्शन में जाना हो, आप हज़ारों रुपए का फेशियल ना करा पाए हों तो आप सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट में इस वाली रेमेडी को बना करके तैयार कर सकते हैं और आपको इंस्टेंट रिजल्ट देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आपको एक दिन पहले लगाना हो या दो दिन पहले लगाना हो, इंस्टेंट रिजल्ट देखने को आपको मिलेगा। तो फ्रेंड्स ये वाला टिप एंड ट्रिक आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। पाँच सेकंड के लिए मसाज करेंगे, उसके बाद नॉर्मल पानी से आप इसको फेस वॉश कर लेंगे और नॉर्मल कपड़े से आप उसको पोंछ लेंगे। उसके बाद रिजल्ट आप लोग खुद से देख सकते हैं। आप लोग दोनों हाथों में मैं आपको अंतर दिखाऊंगी, दोनों हाथों में कितना डिफरेंस आ चुका है। स्किन एकदम ब्राइटनिंग, ग्लोइंग, चमकदार स्किन बनकर के तैयार हो जाती है हमारी। तो फ्रेंड्स आज की टिप एंड ट्रिक यहीं तक। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और अपने फैमिली एंड फ्रेंड के साथ वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना।